प्यारे दोस्तों, आपका मेरी इस वीडियो में स्वागत है। सरकार गरीबों की मदद करने के लिए सरकारी योजनाओं का पैसा सीधे Jan dhan खातों में डालती है। यह पैसा आपके Jan dhan खातों में आया या नहीं, यह जानने के लिए आमतौर पर आपको बैंक में जाकर पता करना होता है। लेकिन आज हम आपको दो ऐसा सरल तरीका बताने जा रहे हैं जिसकी मदद से आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही जान सकते हैं कि आपके Jan dhan खाते में पैसे आए या नहीं। चलिए जानते हैं क्या है वो तरीका। पहला तरीका है PFMS portal के ज़रिए। इसके लिए सबसे पहले आपको PFMS की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। यहाँ पर आपको नो your payments का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो गया है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सबसे पहले आपको यहाँ बैंक का नाम डालना है, यानी जिस बैंक में आपका खाता है। मान लेते हैं कि आपका खाता स्टेट बैंक में है, तो आपको बैंक कॉलम में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया लिखना है। इसके बाद आपको इंटर अकाउंट नंबर कॉलम में अपनी बैंक खाता संख्या को भरना है। फिर आपको enter confirm account number column में एक बार फिर से अपनी बैंक खाता संख्या भरना है। फिर आपको वर्ड वेरिफिकेशन कॉलम में ऊपर दिए गए इस कैप्चा कोड को भरना है। इसके बाद आपको सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। सर्च बटन पर क्लिक करने के साथ ही आपके खाते में कब, कितना और कहां-कहां से पैसा आया है, इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। दूसरा तरीका है मिस्ड कॉल के ज़रिए। अगर आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में Jan dhan खाता है तो आप मिस्ड कॉल के ज़रिए बैलेंस पता लगा सकते हैं। इसके लिए आपको one eight double zero four two five three eight double zero या फिर one eight double zero double one double two double one number पर मिस्ड कॉल देना है। इस नंबर पर उसी नंबर से कॉल करें जो कि आपके बैंक खाते के साथ रजिस्टर्ड हो। इसके अलावा खाता धारक अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से nine double two three seven triple six double six पर कॉल करके भी यह जानकारी हासिल की जा सकती है। तो दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.